रिट पे इस्कार है, एक बड़ा सा इस्कार, डिप्रेष्ट इस्कार, स्टीचेस का मार्क्स कितने दुनों पहले चोट लगी थी? बच्पन में ये टेरे से गिर गया थे उस समय इसमे इस्टीच लगया गया था, बाद में कोई treatment आप सर्च किया की नहीं? किसे पता चला फिर की करवाने चाहिए और यही करवाने चाहिए यहां देखिया आपका बहुत अच्छा फीडबैक था डेटमेंड में काफी अच्छा रिजल्ट आ रहा था पुसस करते हैं आपका इसकार पूरी तरह खतम हो जाए इस जगह पे इसकार कर लिट्ल बी अच्छा ही रिजल्ट आता है बस एक मार्किंग कर रहे हैं और कुछ यह इतना एरिया है जिसको की सर्जल्ट में हम लोग डिसकार्ड करेंगे और यह उपर नीचे का जो मार्जन है जो नॉमल टिसूज है यह और यह यह दोनों आपस में यूनाइट करेगा यह दोनों एक दूसरे से जुड़ेगा लगवग 6-7 cm x 2 cm का यह स्कार का साइज है जो डिसकार्ड होगा तो स्टार्ट करते हैं स्कार रिविजन सर्जरी विच योट लेजर कंप्लीट हो गई है अब किसका रिविजन सर्जरी वन वीक के बाद हम दूसके स्टीश निकालेंगे हैं डे 7 पे स्टीश निकलते हैं और हिट पे बहुत बड़ा सा स्कार विच स्टीश मार्क एक वीक पहले सर्जरी पही थी और आज स्टीश निकाले हैं अभी अगर और मार्जन अफ टिसू अपस में अच्छे से युनाइट है थोड़ी सी रेटनेस जो स्टीश का थ्रेड्स था ऐसे तो बहुत फाइन थ्रेड्स 60 प्रोडीन का यूसरी करते हैं या 70 उसका अपना एक इंडेशन मार्क्स वो दिख रहा है आप NTS का मेडिसिन, सिलिकन जल और जल सीट अलाउंग विद सन प्रोडेक्शन, सन स्क्रीन वो सारी सीजनों का यूस करेंगे तो यह वन वीक में ही काफी अच्छा देखने लाएगा वन मन्त के बाद इसमें फिर लेजर सेशन करेंगे हैं वो फॉलो अप लेजर सेशन करने से अल्मोस्ट ये स्कार खतम ह जाएगा